To all student, again आप लोग का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल JE SCORER में। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि जितने भी बच्चे जो UPPCL AE के INTERVIEW का वेट कर रहे हैं और जो भी बच्चे UPPCL AE की upcoming vacancy का वेट कर रहे हैं, उनके लिए ये खुशखबरी भी है और थोड़ा सा दुख की भी बात है। दुख की बात उनके लिए है कि जिनका UPPCL AE में INTERVIEW होना है, और खुशी की बात उनके लिए है जिनको अगली VACANCY UPPCL AE का इंतज़ार है। जैसा कि मैंने अपनी पिछली वीडियोस में भी बताया था कि UPPCL AE के INTERVIEW की वजह से जो नई रिक्रूटमेंट होनी है वो डिले होती जा रही है, तो वही प्रोसेस अभी भी हो रहा है। पहले ये एक्सपेक्ट था कि जो UPPCL AE के जो INTERVIEW के रिगार्डिंग जो मेल है वो आपके दिवाली के आसपास आने की उम्मीद थी, बट अब क्या हुआ है, अब जो मेल है वो और थोड़ा सा डिले आएगी और जो अब एक्सपेक्टेड जो डेट है INTERVIEW की वो आप लोग का होगा नवंबर के एंड के वक्त में, मीन्स 20 ऑफ नवंबर के आसपास होने वाला है। तो अब आप ये लोग एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जो INTERVIEW की जो मेल आने वाली है आप लोग के पास फर्स्ट वीक ऑफ नवंबर या अक्टूबर के बिल्कुल लास्ट तक आप लोग के पास मेल आएगी। इतना डिले क्यों हो रहा है, अगर मैं इसके ऊपर कुछ बात करूं तो हमारा 2024 में इलेक्शन है लोकसभा का, और 2023 में मास रिक्रूटमेंट को दिखाना चाहते हैं और जो हो भी रही है अकॉर्डिंग टू मी, ठीक है, 2024 में मास रिक्रूटमेंट को दिखाना चाहते हैं, तो 2023 में जो नई जो VACANCY आएगी उसका भी जो ज्वाइनिंग प्रोसेस 2023 में ही कंप्लीट कर दिया जाएगा, और जो 2022 वाला जो INTERVIEW सेशन चल रहा है इसको भी ज्वाइन करते करते 2023 में करवा दिया जाएगा। तो जिनके लिए, जिनका INTERVIEW है उनके पास एक ये तरीका है कि आपको ज़्यादा टाइम मिल रहा है अपने INTERVIEW के प्रिपरेशन के लिए, आप इस तरह से पॉजिटिव सोच सकते हैं कि नेगेटिव तो पूरी दुनिया है, आप अपने आप को पॉजिटिव कैसे बना रह-, बना सकते हैं वो भी डिपेंड करता है। तो आपको ज़्यादा टाइम मिल रहा है अपने INTERVIEW की अच्छे से प्रिपरेशन करने के लिए, तो आप इस टाइम को और अच्छे से यूटिलाइज कर सकते हैं। पेपर डिले हो रहा है तो इससे फ़ायदा उन बच्चों को है जो पिछली बार गलती करके आए थे एग्ज़ाम में। अभी भी मौका है, आप संभल जाइए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि फिर 2023 में इलेक्शन, आ, 2023 में VACANCY आने के बाद फिर आपका 2024 तक खाली ही जाएगा पूरा सेशन, ठीक है। तो इतना समझ जाइए आप लोग, तो इसको एक पॉजिटिव तरीके से लीजिए। अभी आप लोग का सिलेबस कंप्लीट नहीं है, पॉइंट ऑफ व्यू से, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से, और अभी हमारा जो, जो मैं करवा रहा हूँ उसके अंदर भी सिलेबस कंप्लीट नहीं हुआ है अभी पूरा, तो ये अपने लिए अच्छा ही है, ठीक है। तो इसको एक पॉजिटिव तरीके से लीजिए। बाकी आप लोग प्रिपरेशन को करते रहिए। थोड़ा आप लोग का मुझे सपोर्ट कम मिलता है इसलिए पब्लिक क्लासेस नहीं होती है, ठीक है, इसलिए हम लोग क्लासेस नहीं करते हैं यूट्यूब पे। तो थोड़ा सा अगर सपोर्ट देंगे तो मैं और जो अपना कंटेंट है और जो मेरी क्लास की ड्यूरेशन है उसको भी मैं थोड़ा बढ़ाने में आ, सोचूंगा, बट अभी उतना सपोर्ट नहीं मिलता इसलिए मेरी क्लासेस अल्टरनेट डेज पे होती हैं। क्योंकि देखिए, जैसे आप लोग भी चाहते हैं कि आप लोग को भी एक अच्छा प्रॉपर गाइडेंस मिले, तो वैसे ही मुझको भी लगता है कि मेरी क्लास के अंदर भी अगर बच्चे मुझको फॉलो करेंगे तभी मुझे क्लास लेने का फ़ायदा है, ठीक है। तो अपनी वीडियो में इतना ही। बाकी बच्चे आप लोग यही INTERVIEW की प्रिपरेशन करते रहिए, भेल का पेपर दे लीजिए आराम से, अगर भर रखा है एचपीसीएल का पेपर दे लीजिए आराम से। और जिन बच्चों का नहीं हुआ था पिछली बार UPPCL AE में, वो लोग भेल के ऊपर टारगेट करें, एसएससी जेई के ऊपर टारगेट ना करें, क्योंकि बीटेक के लिए एसएससी जेई की जॉब बढ़िया नहीं है, मैं अभी भी ये क्लेम कर रहा हूँ। और आने वाली VACANCY UPPCL AE के ऊपर, सीआईएल के ऊपर और इसरो के ऊपर आप लोग टारगेट करके रखें। सबसे पहले अपना सिलेबस को कंप्लीट करें। जब तक आप लोग का सिलेबस कंप्लीट नहीं होगा आप लोग का सिलेक्शन नहीं होगा। तो कोशिश रखिए कि पहले सिलेबस कंप्लीट हो जाए ताकि आप लोग एक स्टेप अपनी लाइफ में आगे बढ़ पाएँ। चलिए मिलते हैं आज के अपने सेशन साढ़े सात बजे सीवाई सीरीज में, ठीक है। Thank you so much, thank you so much.